नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DriveSpark Hindi के एक नए video में। बाइक एवं स्कूटर निर्माता कंपनी बजाज ऑटो ने जनवरी 2020 में अपनी बजाज चेतक इलेक्ट्रिक स्कूटर को लॉन्च किया था। इसकी लॉन्च के बाद ही कुछ दिनों में ही इस स्कूटर की बुकिंग 2000 यूनिट तक पहुंच गई थी, लेकिन इसके बाद ही कोविड 19 महामारी के चलते पूरे देश में लॉकडाउन लगाया गया और इसकी बिक्री कमजोर हो गई। मार्च 2021 तक चेतक इलेक्ट्रिक स्कूटर की बिक्री लगभग 1400 यूनिट्स तक की हो गई थी। बता दें कि यह बिक्री सिर्फ दो शहर पुणे और बैंगलोर की है। ध्यान देने वाली बात यह है कि बजाज ने अब तक किसी अन्य शहर में चेतक को लॉन्च नहीं किया है। साल 2020 के अंत तक कंपनी चेतक इलेक्ट्रिक स्कूटर को कई अन्य शहरों में लॉन्च करने की योजना पर काम कर रही थी, लेकिन कोविड 19 की वजह से इस योजना में देरी हो गई। बता दें कि आज की तारीख में बजाज ऑटो केवल पुणे और बैंगलोर में अपने तेरह डीलरशिप के माध्यम से इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को बेच रही है। अब बजाज ऑटो ने इस इलेक्ट्रिक स्कूटर को दो नए शहरों में लॉन्च करने की घोषणा कर दी है। इन दोनों शहरों में बजाज की state of the art electric scooter को बेचा जाएगा। कंपनी के अनुसार ये दो नए शहर चेन्नई और हैदराबाद हैं। इन दोनों शहरों में अगले कुछ दिनों में चेतक स्कूटर को लॉन्च किया जाएगा। हालांकि कंपनी ने इसकी लॉन्च की सटीक टाइमलाइन का खुलासा नहीं किया है। बता दें कि बजाज चेतक की बुकिंग हाल ही में तेरह अप्रैल को शुरू कर दी गई थी, लेकिन अब इसकी बुकिंग फिर से बंद कर दी गई है। इसके साथ ही बजाज चेतक की कीमत में भी बढ़ोतरी कर दी गई है। कंपनी ने इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की कीमत में सत्ताईस हजार रूपए की बढ़ोतरी की है, जिस वजह से अब इसकी कीमत एक लाख बयालीस हजार रूपए हो गई है। वहीं इसके टॉप वेरिएंट की कीमत एक लाख सैंतालीस हजार रूपए हो गई है। बता दें कि बजाज चेतक की कीमत पिछली बार मार्च में बढ़ाई गई थी। इसके पहले कंपनी ने चेतक के अर्बन वेरिएंट में पंद्रह हजार रुपए की बढ़ोतरी की थी और प्रीमियम वेरिएंट में पांच हजार रुपए की बढ़ोतरी की थी। कंपनी नए मॉडल की डिलीवरी जल्द ही शुरू कर सकती है। बजाज ऑटो कोविड 19 की वजह से सप्लाई चेन में रुकावट से प्रभावित हुई है। खासकर बजाज चेतक इससे ज्यादा प्रभावित हुआ है क्योंकि इसके उपकरण चीन के वुहान शहर से सप्लाई किए जाते हैं। अनुमान है कि कंपनी चेतक के निर्माण में लोकलाइजेशन को बढ़ाने जा रही है। हालांकि कंपनी ने इस पर अभी कोई जानकारी नहीं दी है। तो कैसा लगा आपको हमारा ये video? अगर आपको video पसंद आया तो ऑटो जगत से जुड़ी और भी ताज़ा जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और SUBSCRIBE करें और बने रहें DriveSpark Hindi के साथ।